मतलब कि इनकम इनकम के ऊपर दोस्तों यहाँ पर 20 परसेंट का tax लग रहा है। कोई सोचेगा कि मेरे इनकम के इनकम के ऊपर दोस्तों पहले 10 परसेंट का लगता था, अभी 12.5 परसेंट का लगने वाला है। तो यहाँ पर आपको कोई भी जो tax है दोस्तों देने की ज़रूरत नहीं है, आप एकदम आप एकदम फ्री रह सकते हो, आपको कोई tax की झंझट ही नहीं है। दोस्तों फिलहाल के लिए देखा जाए ना तो हर तरफ दोस्तों सिर्फ और सिर्फ बोलबाला है tax का। हर तरफ दोस्तों जहां देखो वहां सिर्फ tax की ही बातें की जा रही है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों सबसे स्पेशल क्या है कि हम एकदम आसान भाषा में समझेंगे दोस्तों कि किनको tax बढ़ाने से फायदा हुआ है, किनको tax बढ़ाने या घटाने से कोई भी नुकसान नहीं हुआ है दोस्तों, और किनको मतलब कि इससे कोई फर्क ही नहीं पड़ता। सारी बातें जानेंगे और एकदम आसान भाषा में जानेंगे दोस्तों। इसके चलते क्या है कि एक अनपढ़ भी इसको समझ सकता है, हम ये कह सकते हैं। तो वीडियो की जानकारी जो कुछ भी आपको मिलने वाले हैं दोस्तों वो एकदम ऑथेंटिक है, इसको पूरा ही लेकर चले जाना, क्योंकि tax tax सभी तरफ इतना ज़्यादा हुआ है ना कि हर कोई दोस्तों मतलब कि कुछ ऐसे बता रहा है कि बहुत कुछ बड़ा ही मतलब कि इतना ज़्यादा कुछ बड़ा कर दिया है चेंज कि हम सोच भी नहीं सकते हैं। जानेंगे कि आखिर वो क्या है बहुत ही आसान सी भाषा में। अच्छा, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों एक रिक्वेस्ट है कि क्या करना है आपको, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना है, क्योंकि ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो दोस्तों आपको इन फ्यूचर भी देखने को मिल सके इसके लिए। और साथ ही साथ में अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगती है तो एक लाइक भी जरूर कर दीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, क्योंकि आपका टाइम मुझसे भी ज़्यादा कीमती है, मुझे अच्छे से पता है दोस्तों। देखो, जो भी दोस्तों आप प्रॉपर्टी खरीदते हो, जैसे कि दोस्तों प्लॉट खरीदा होगा, फ्लैट खरीदा होगा या कोई ज़मीन खरीदी होगी, तो इस पर ना दो तरीके का tax लगता है। या आप दोस्तों की मतलब कि ऑप्शन ट्रेडिंग करते हो या इंट्राडे ट्रेडिंग करते हो दोस्तों, इस पर भी दो तरीके का क्या है ना कि मतलब कि इस पर नहीं, मतलब कि पहले रेशियो में दोस्तों दो तरीके का आपको tax लगता है ज़मीन के ऊपर, जो भी प्रॉपर्टी प्लॉट हो या ज़मीन हो खरीदते हो उसके ऊपर दोस्तों। पहला क्या होता है दोस्तों कि ये जो ज़मीन है दोस्तों, जो भी आपने खरीदी है, जो भी प्रॉपर्टी मतलब कि आप कुछ भी खरीदो, ठीक है, इसके ऊपर दोस्तों दो तरीके का tax लगता है। क्या है कि ये जो प्रॉपर्टी आपने दोस्तों खरीदी है, इसको दोस्तों आप एक साल के अंदर ही बेचोगे, एक साल के अंदर, या तो दोस्तों इसी प्रॉपर्टी को आप दोस्तों एक साल के बाद मतलब कि इसको बेचोगे दोस्तों ना, तो क्या होगा, एक साल के बाद अगर इसको बेचोगे दोस्तों तो इस पर दूसरा ही tax लगता है। तो आखिर दोस्तों ये कैसे लगता है हम समझेंगे। उससे पहले दोस्तों हम समझ समझेंगे कि इसी पर दोस्तों पहले tax कितना था। एक साल के अंदर अगर बेचते हो ना दोस्तों, तो पहले क्या tax था इसके ऊपर दोस्तों कि जो tax रेशियो है दोस्तों वो था 15 परसेंट का, ठीक है, 15 परसेंट का था पहले 2024 का बजट आने से पहले। और दोस्तों यही एक साल के बाद आप बेचते हो तो इसके ऊपर पहले tax क्या था कि वो था दोस्तों 10 परसेंट का, ठीक है, ये पहले का tax था। अभी दोस्तों इसको बढ़ाकर 15 से क्या कर दिया है, 20 परसेंट कर दिया है। और इसको देखिए दोस्तों तो यहाँ पर 10 से बढ़ाकर 12.5% का यहाँ पर कर दिया है। अब इससे दोस्तों क्या नुकसान होगा और क्या फ़ायदा होगा यहाँ पर हम समझते हैं। एक साल के अंदर बेचते हो ना दोस्तों इसको, इस पर जो भी आपका फ़ायदा होगा तो इसके ऊपर दोस्तों आपको जो tax है वो 15% का पहले देना पड़ता था, लेकिन अभी यहाँ ना 20% का आपको देना पड़ेगा। ये सिंपल सी बात है दोस्तों। किसी भी प्रॉपर्टी को, चाहे घर हो, फ्लैट हो, प्लॉट हो, ज़मीन हो या कुछ भी हो दोस्तों, तो ये इसका रेशियो है। अगर उसी को दोस्तों मतलब कि एक साल के बाद आप बेचते हो ना तो इसके ऊपर ना जो tax रेशियो है दोस्तों थोड़ा सा कम लगेगा। जैसे कि पहले 10% लगता था तो अभी क्या हुआ है कि 12.5% आपका जो tax है वो लगने वाला है। अच्छा, इससे दोस्तों किसको फ़र्क ज़्यादा पड़ने वाला है? जैसे कि कोई भी प्रॉपर्टी डीलर है, कोई भी बेचता लेता, मतलब कि उनका एक बिजनेस ही है दोस्तों ये करने का काम दोस्तों, तो उनको थोड़ा सा फ़र्क पड़ेगा क्योंकि उनके बहुत सारे पैसे जा सकते हैं इसके अंदर, जा सकते हैं मतलब कि उनके ऊपर डिपेंड करेगा कि उनको कोई फ़र्क पड़ता है या नहीं पड़ता है। लेकिन हर न्यूज़ के अंदर दोस्तों ऐसे दिखाया जा रहा है कि बहुत मतलब कि एक इतना चेंजेस बड़ा किया है कि हम और आपके लिए दोस्तों वो बहुत ही धोखादायक है। लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों, क्योंकि ये रिटर्न होकर हमें ही मिलने वाला है। कैसे? मतलब कि अच्छी अच्छी सुविधाएं मिलेगी, रास्ते बनेंगे अच्छे अच्छे, तो मतलब कि देखा जाए अगर पॉजिटिव पॉजिटिवली देखा जाए तो ये हमारे ही भले के लिए होता है। लेकिन उसको नेगेटिवली देखा जाए तो आपको लगेगा कि मेरे आ, मतलब कि इनकम इनकम के ऊपर दोस्तों यहाँ पर 20% का tax लग रहा है। कोई सोचेगा कि मेरे इनकम के इनकम के ऊपर दोस्तों पहले 10% का लगता था, अभी 12.5% का लगने वाला है। तो ये ऐसा सोचने के ऊपर ही डिपेंड करेगा दोस्तों, है ना। और इंट्राडे ट्रेडिंग या मतलब कि स्टॉक मार्केट में जो भी इन्वेस्टमेंट करते हैं ना दोस्तों, उनके लिए भी मतलब कि ये थोड़ा सा लग सकता है उनको कि उनका मतलब कि नुकसान किया गया है ये tax रेशियो बढ़ाकर दोस्तों। अच्छा, आप यहाँ पर हम सुनेंगे या जानेंगे दोस्तों कि अगर आपकी इनकम दोस्तों कितनी रहेगी सालाना तो आपको कोई tax देने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए यहाँ पर देखो दोस्तों, आपकी इनकम दोस्तों 3 लाख रुपए या 3 लाख से कम आपकी इनकम सालाना है दोस्तों, तो यहाँ पर आपको कोई भी जो tax है दोस्तों देने की ज़रूरत नहीं है। आप एकदम आप एकदम फ्री रह सकते हो, आपको कोई tax की झंझट ही नहीं है। 3 लाख से कम की आपकी सालाना इनकम है तो, तो अगर उनके उससे ज़्यादा है तो कितना tax देना पड़ेगा वो भी तो जानना है। तो चलिए दोस्तों, मान लीजिए कि आपकी जो इनकम है दोस्तों 3 से 7 लाख के बीच में आती है, तो आपको जो tax है दोस्तों वो कितना देना पड़ेगा, तो वो है दोस्तों 5% का tax आपको पे करना पड़ेगा। अगर बात की देखें तो यहाँ पर दोस्तों आपकी जो इनकम है 7 से 10 लाख के बीच में अगर आपकी इनकम आती है तो यहाँ पर आपको जो सालाना tax है दोस्तों वो क्या है ना कि वो 10% का देना पड़ेगा। अगर दोस्तों हम यहाँ पर देखें 10 से 12 लाख की जो आपकी सालाना इनकम है तो जो आपको tax देने की ज़रूरत है दोस्तों वो कितना है, तो जो रेशियो दोस्तों यहाँ पर 15% का आपको देखने को मिलता है। उसके बाद दोस्तों बारह से पंद्रह लाख आपकी जो इनकम है ना, यहाँ पर बारह से बारह से पंद्रह के बीच में दोस्तों, तो आपको जो tax है ना वो कितना देना पड़ेगा, यहाँ पर देख लीजिए, तो देना पड़ेगा दोस्तों वो बीस परसेंट का। तो ये रेशियो दोस्तों जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ती जाएगी तो ये tax का रेशियो भी बढ़ता ही चला जाएगा। यहाँ पर देखने वाली और सोचने वाली बात यह है दोस्तों कि मतलब कि इससे कोई फ़र्क उतना ज़्यादा नहीं पड़ता, क्योंकि दोस्तों एक करोड़ कोई कमाता है सालाना तो उसको एक डेढ़ लाख का tax ज़्यादा जाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर हम देखें तो टेक्निकली कोई दस लाख कमाता है तो उसको पच्चीस से तीस हज़ार रुपये अगर ज़्यादा जाते हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता देखी जाए तो। ये, ये रिटर्न में तो हमें ही मिलने वाला है वैसे देखा जाए तो, क्योंकि सब कुछ हमें सुविधाएं हो या रास्ते हो दोस्तों, जो कोई भी हो सरकार की तरफ से हमें ही उसका जो लाभ है, जो प्रॉफिट है दोस्तों वो मिलने वाला है। अगर पॉजिटिवली सोचे तो, नेगेटिवली सोचेंगे तो यही लगेगा कि यार मेरे पैसे इतने ज़्यादा चले गए, tax बढ़ा है इसकी वजह से, तो वो आपके सोचने के ऊपर ही ज़्यादातर मुझे लगता है कि ये डिपेंड है। लेकिन मेरे, मैंने जो बताया दोस्तों उसके बारे में आपकी क्या ख्याल है, क्या मतलब कि बुरा लगा, क्या अच्छा लगा दोस्तों, आप भी नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बता सकते हो। मैंने तो बता दिया है जो है वो है दोस्तों, और साथ ही में मतलब कि कुछ अपना भी मतलब कि जो थॉट है दोस्तों वो भी मैंने आपके साथ शेयर किया है। आपको इसके बारे में क्या लगता है, क्या बातें अच्छी लगी, क्या बुरी लगी, नीचे कमेंट करके ज़रूर बता देना। अगर इन्फॉर्मेशन आपको ये अच्छी लगी हो ना तो एक लाइक भी ज़रूर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर सकते हो। चलिए मैं आपसे मिलता हूँ अपने स्पेशल और फ्रेश वीडियोस के अंदर।